Welcome to my YouTube channel. तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं आप सभी के cbse class 9 के chapter 1 के exercise 1.1 का सॉल्यूशन। इसमें आपको सभी क्वेश्चंस के काफ़ी डिटेल में सॉल्यूशन बताए जाएंगे, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर आपने अभी तक नहीं किया है, क्योंकि हर एक चैप्टर को काफ़ी डिटेल में आप सभी बच्चों के लिए एक्सप्लेन किया जाएगा। देखो, जो मुझे पहला क्वेश्चन पूछा है कि is zero a rational number, can you write it in the form of p by q where p and q are integers and q not equals to zero. ठीक है, तो देखो इसका आंसर क्या होगा, yes zero is an rational number because हम जीरो किस फॉर्म में लिख सकते हैं, zero by one, zero by two, मन क्या तो आप जीरो बाई हंड्रेड लिख दो। तो जीरो क्या है हमारा, जीरो एक हमारा रेशनल नंबर है क्योंकि उसको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं, like zero by one, zero by two, zero by hundred, इस तरीके से करके। ठीक है, बाकी अगर आपको रेशनल नंबर नहीं पता है तो मैं थोड़ा बता दूँ रेशनल नंबर होता क्या है। Any number, any number which can be express, which can be, be express, expressed in the form of, in the form of p by q, where p q are integers, where p and q are integers, integers having no common factor, having no common factor, ठीक है, and q not equals to 0, and q not equals to 0। कोई भी नंबर जिसको आप p by q के फॉर्म में लिख सकते हैं उसको बोला गया रेशनल नंबर। जैसे आपके एग्जांपल्स हैं all natural numbers, all whole numbers, all integers, ये सभी के सभी क्या हैं हमारे रेशनल नंबर हैं। जैसे टू बाई थ्री ये हमारा एक रेशनल नंबर है, फ्रैक्शन है। ठीक है, फोर बाई फाइव ये भी हमारा क्या एक रेशनल नंबर है, माइनस फोर बाई सिक्स ये भी हमारा क्या एक रेशनल नंबर है। इसको हम सिंप्लीफाई करके क्या लिख पाएंगे, माइनस टू बाई थ्री लिख पाएंगे। ठीक है, तो इस टाइप के नंबर्स को बोला जाता है रेशनल नंबर। तो आइए फिर हम लोग क्वेश्चन नंबर 2 को सॉल्व करते हैं। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो अपने हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ इस वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। ठीक है, then देखो क्वेश्चन नंबर 2 में हमें दिया है कि find a 6 rational numbers between 3 and 4। 3 और 4 के बीच में आपको 6 रेशनल नंबर्स लिखने हैं। ठीक है, तो हमारे पास क्वेश्चन क्या दिया है, क्वेश्चन दे रखा हमारे पास 3 एंड 4। तो हम क्या करते हैं, तो 6 बोला गया ना, तो आप समझ देख लो 6 प्लस 1 कितना होता है, 7। तो आपको यही ट्रिक अपनाना है कि जब भी, भी मानो आपको बोला है 5 रेशनल नंबर तो उसमें 1 प्लस कर लो, जितना भी रेशनल नंबर आपको बोला जा रहा है उसमें 1 ऐड करो। ठीक है, तो हमें, हमने क्या किया, 6 प्लस 1 होता है 7। लेकिन ये काम करने से पहले आपको चेक करना है कि दोनों के डिनोमिनेटर सेम होने चाहिए। दोनों के डिनोमिनेटर क्या होने चाहिए, सेम। ठीक है, हमारे पास दोनों के डिनोमिनेटर क्या है, 1 है, तो ये ट्रिक हम अप्लाई कर सकते हैं तुरंत, हमें और ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है। हम लिखेंगे multiply, multiply both the numbers, both the numbers by seven, multiply and divide both the numbers by seven, multiply and यहाँ मैं लिखता हूँ एंड डिवाइड, एंड डिवाइड अलग से लिखने से अच्छा है, multiply and divide both the numbers by seven, या फिर आप लिख सकते हो multiply numerator and denominator by seven. तो हमें क्या मिलेगा यहाँ पे ट्वेंटी वन बाई सेवन और यहाँ पे आपको मिल जाएगा ट्वेंटी एट बाई सेवन। ठीक है, तो अब इनके बीच के को छः नंबर्स आप नोट कर लो। ठीक है, तो rational numbers between three and four क्या हो जाएंगे, twenty two by seven, twenty three by seven, twenty four by seven, twenty five by seven, twenty six by seven, twenty seven by seven. ये छः रेशनल नंबर्स हैं आपके थ्री एंड फोर के बीच के। ठीक है, तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। ठीक है, देन अगला क्वेश्चन हमसे बोला गया है क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर थ्री में हमसे बोला गया है कि find five rational numbers between three and five. तो देखो थ्री एंड फाइव के बीच में आपको फाइव रेशनल नंबर्स फाइंड करने हैं। तो सिंपल मैंने ट्रिक क्या बताया, फाइव दिया है तो फाइव प्लस वन होता है सिक्स। ऐसा जरूरी नहीं कि सिर्फ आप वन ही प्लस कर सकते हैं, आप मन करे तो थ्री प्लस कर देना, मतलब फाइव में आप कुछ भी प्लस करो मल्टीप्लाई करो। फिर आप लिखना multiply both numerator and denominator, multiply both numerators numerator and denominator denominator by six. तो आपको क्या मिलेगा एटीन बाई थर्टी और यहाँ पे क्या मिलेगा twenty four by thirty, twenty four by thirty. तो अब इनके बीच के पांच नंबर्स नोट कर लो। तो five numbers between, five rational numbers between, rational numbers between between five and six हो जाए, between between three by five and four by five are हमें क्या मिल जाएंगे, तो नाइनटीन बाई थर्टी, दूसरा आपको मिलेगा ट्वेंटी बाई थर्टी, तीसरा मिलेगा आपको twenty one by thirty, twenty two by thirty and twenty three by thirty. ये आपके आंसर हो गए ट्वेंटी थ्री बाई थर्टी, ये आपके पांच नंबर्स हो गए। ठीक है, देन अगला क्वेश्चन है, था क्वेश्चन नंबर थ्री आपका। अगला है question number four. Question number four में हमें दिया है कि state whether the following statements are true और false, give your reason for your answer, give your reason for your answer. ठीक है, ठीक है, आइए हम इसको चेक करते हैं। पहला हमें दिया है every natural number is a whole number. Yes, every natural number is a whole number, true है आपका। रीज़न क्या है कि होल नंबर कहाँ से स्टार्ट होता है, जीरो से, zero one two three and dash dash. और नेचुरल नंबर कहाँ से स्टार्ट होते हैं, वन से, तो one two three and dash dash. ठीक है, तो हर एक नेचुरल नंबर होल नंबर है, सही है, ट्रू है। ठीक है, फिर every integer is a whole number, every integer is a whole number, ये फॉल्स है। रीज़न क्या है, minus two is an integer, is an integer but it is not a whole number. देख सकते हो ना कि होल नंबर हमारे पॉजिटिव होते हैं बट इंटीजर हमारे निगेटिव पॉजिटिव दोनों होते हैं। Every rational number is a whole number, ये भी फॉल्स है, ठीक है। इसका उल्टा सही है कि every whole number is integer, every whole number is a rational number, ठीक है। रीजन क्या होगा कि two by five is an is a rational number but it is not an whole number, is a rational number but it is not a whole number. तो इस तरीके से आप अपने क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। तो फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं exercise 1.2 के साथ। Thank you.